Hello दोस्तों, मैं धनंजय गुप्ता आपका स्वागत करता हूं आज एक नई वीडियो में। आज की वीडियो में हम class twelve chemistry के विलयन चैप्टर से एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आपसे आपकी NCERT बुक के अभ्यास प्रश्न से प्रश्न एक दशमलव एक आठ को लेकर। यदि आप पुरानी NCERT बुक रखते हैं तो ये क्वेश्चन आपको आपके बुक में दो दशमलव एक आठ नंबर पे मिलेगा। आज की इस वीडियो में मैं इस क्वेश्चन को पूरा लगाऊंगा और साथ ही इसके पूरे कॉन्सेप्ट को बहुत ही इजी मैनर में आपको समझाऊंगा। मेरी गारंटी है कि यदि वीडियो आप लास्ट तक देखते हैं, ध्यान से देखते हैं, तो दोबारा आपको इस टाइप की क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं होगी। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए बिना समय गंवाए आज की इस मज़ेदार वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन हमको दिया गया है कि एक सौ चौदह ग्राम ऑक्टेन में किसी अवाष्पशील विलेय जिसका मोलर द्रव्यमान चालीस ग्राम पर मोल है कि कितनी मात्रा घोली जाए कि ऑक्टेन का वाष्पदाब घटकर मूल का अस्सी परसेंट रह जाए। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि हमारे पास एक शुद्ध द्रव है ऑक्टेन, यहाँ पे ये शुद्ध अवस्था में है, मीन्स इसमें कोई विलेय पदार्थ ऐड नहीं किया गया है। इस समय इसकी मात्रा एक सौ चौदह ग्राम है और इसका कुछ वाष्पदाब है। वाष्पदाब कितना है ये हमको नहीं बताया गया है, लेकिन ये कहा गया है कि हम क्या करते हैं, इस एक सौ चौदह ग्राम ऑक्टेन में कोई अवाष्पशील विलेय डालते हैं और अवाष्पशील विलेय को घोलने पर यह विलयन बन जाता है। और आप जानते हैं कि यदि किसी शुद्ध द्रव विलायक में अवाष्पशील विलेय घोलकर विलयन बनाया जाए तो उसके वाष्पदाब में कमी आती है। तो इस विलयन का वाष्पदाब कम होकर शुद्ध ऑक्टेन के वाष्पदाब का अस्सी परसेंट रह जाता है। यदि ऐसा हो जाए कि वाष्पदाब घटकर अस्सी परसेंट रह जाए तो ऐसा करने के लिए आपने इसमें विलेय की कितनी मात्रा ऐड की है, यही आपके क्वेश्चन में पूछा गया है। उम्मीद है क्वेश्चन अब आपको समझ में आ गया है। अब आप जानते हैं कि यहाँ पे दिया गया है कि जो वाष्पदाब घटकर अस्सी परसेंट रह गया है, प्रारंभ में जितना भी था उसका अस्सी परसेंट रह गया है। ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करते समय मैंने आपको एक बात बताया था कि कभी भी आपको वैल्यू परसेंट में दी गई हो और प्रारंभिक अवस्था को आपको मानना हो तो आप सौ मान लेते हैं। तो यहाँ पर हम चाहें तो इस ऑक्टेन को जो शुद्ध अवस्था में ऑक्टेन है इसके वाष्पदाब को सौ ए टी एम ले सकते हैं, लेकिन सौ ए टी एम रखने पर वाष्पदाब काफ़ी अधिक हो जाएगा, इसलिए हम इसको एक ए टी एम मान लेते हैं। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं कि जो शुद्ध ऑक्टेन है, जिसको हम लोग लिखेंगे पी not octane, यानी कि शुद्ध ऑक्टेन का वाष्पदाब ये है एक ए टी एम।
अब इसका अस्सी परसेंट निकाल लेंगे तो हमको विलयन का वाष्प दाब पता चल जाएगा। एक का अस्सी परसेंट होता है पॉइंट एट, यानी कि यहाँ पे पी सोल्यूशन यानी इस विलयन का वाष्प दाब है zero point eight A T M. अब यहाँ पर आप ध्यान दें तो हमने बात किया कि हमारे पास एक शुद्ध द्रव विलायक है जिसमें अवाष्पशील विलेय घोला गया है जिससे वाष्पदाब में कमी आई है। ये पूरा कॉन्सेप्ट वाष्पदाब के आपेक्षिक अवनमन का है। तो इस फार्म इस क्वेश्चन में जो हम लोग फार्मूला यूज करेंगे वो भी वाष्पदाब के आपेक्षिक अवनमन का होगा। तो हम लोग यहाँ पे फार्मूला यूज करेंगे P naught minus P S upon P naught equal to X solute. इस फार्मूले में पी not शुद्ध द्रव का वाष्पदाब है, पी एस विलयन का वाष्पदाब है और एक्स सॉल्यूट विलयन में उपस्थित विलेय के मोल अंश को प्रदर्शित करता है। यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि पी not के मान को हमने एक ए टी एम मान लिया है और पी एस का हमने निकाल लिया है पॉइंट एट ए टी एम। तो यहाँ पे यदि इन दोनों की वैल्यू को रखा जाए तो एक्स सैल्यूट यानी विलेय का मोल अंश निकाल सकते हैं। तो चलिए इन दोनों मानों को रखते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने मान को रख दिया, तो यहाँ से हम यदि कैलकुलेशन करें तो हमको एक्स सैल्यूट का मान मिलता है पॉइंट टू। तो इस तरह इस विलयन में विलेय का मोल अंश हमको मिल गया दशमलव दो। यदि क्वेश्चन में हमको विलेय का मोल अंश बताना होता तो हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है, आंसर हो जाता पॉइंट टू। लेकिन यहाँ पे पूछा गया है कि इस विलयन को बनाने की क्रिया में विलेय की कितनी मात्रा घोली गई है और यहाँ पे मात्रा को आपको ग्राम में बताना है। तो अभी आपका क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ है। अब हम क्या करेंगे, इस मोल अंश को इस मोल अंश को मोल में बदलेंगे। तो आप एक फार्मूला जानते हैं कि X solute equal to N solute upon N solute और प्लस एन सॉल्वेंट, यानी कि विलेय का मोल अंश बराबर विलेय के मोलों की संख्या अपान विलेय के मोलों की संख्या धन विलायक के मोलों की संख्या। इस फार्मूले का यूज करेंगे और हम लोग मोल अंश को मोल में कन्वर्ट कर लेंगे और फिर बाद में मोल को ग्राम में कन्वर्ट कर लेंगे। तो चलिए इस फार्मूले को सॉल्व करते हैं, इसका यूज करते हैं। यहाँ पे एक्स सैल्यूट का मान तो आपको दिया गया है, इसके मान को आप सीधा यहाँ पुट कर सकते हैं। एन सैल्यूट जो है इसी को हम लोग यहाँ पे निकालने की कोशिश करेंगे और एन सॉल्वेंट को हम लोग निकाल सकते हैं अपने क्वेश्चन में दिए गए डाटा को यूज करके। तो चलिए पहले एन सॉल्वेंट के मान को निकालते हैं। एन सॉल्वेंट यानी कि विलायक के मोलों की संख्या बराबर हो जाएगी विलायक का द्रव्यमान ग्राम में अपन विलायक का मोलर द्रव्यमान। विलायक यहाँ पर ऑक्टेन है और ऑक्टेन का द्रव्यमान दिया गया है एक सौ चौदह ग्राम, यानी कि डब्ल्यू सॉल्वेंट की जगह पे हम एक सौ चौदह रख सकते हैं और एम सॉल्वेंट भी एक सौ चौदह होता है। अब क्वेश्चन है एम सॉल्वेंट यानी कि विलायक का मोलर द्रव्यमान एक सौ चौदह कैसे आया, तो इसको मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। यहाँ पे नाम दिया गया है ऑक्टेन और ऑक्टेन का फार्मूला होता है सी एट एच एटीन।
यदि इस अणुसूत्र में उपस्थित सभी परमाणुओं की मोलर द्रव्यमानों को आप ऐड कर लें तो ऑक्टेन का मोलर द्रव्यमान मिल जाएगा। आप जानते हैं कार्बन का मोलर द्रव्यमान बारह होता है और इसकी संख्या आठ है, तो बारह में हमने आठ से गुणा कर दिया। और प्लस हाइड्रोजन का मोलर द्रव्यमान एक होता है, इसकी संख्या अट्ठारह है, तो अट्ठारह से गुणा कर दिया और इसको हमने सॉल्व किया तो एक सौ चौदह ग्राम पर मोल प्राप्त हो गया। और इसी वैल्यू को यहाँ पे हमने मोलर द्रव्यमान की जगह पे यूज किया है। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया कि हमने ऑक्टेन का मोलर द्रव्यमान कैसे निकाला है। अब यदि इसको हम सॉल्व करें तो एक सौ चौदह से एक सौ चौदह कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे विलायक के मोलों की संख्या यानी कि एन सॉल्वेंट हमको वन मिल जाएगी। तो एन सॉल्वेंट का मान मिल गया एक मोल। अब इस एन सॉल्वेंट के मान को यहाँ पर हम पुट कर सकते हैं। तो एक्स सैल्यूट का मान हमको पहले ही पता चल गया था पॉइंट टू और एन सैल्यूट ही हम निकालने वाले हैं। एन सॉल्वेंट हम निकाल चुके हैं एक, तो इसकी वैल्यू को यहाँ पे रख दिया। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पर जो एन सैल्यूट प्लस वन है ये दो के साथ यानी पॉइंट टू के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा और इसको सॉल्व कर देंगे हम तो हमको मिलेगा एन सैल्यूट और इस पॉइंट टू का इस ब्रैकेट में मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो हो जाएगा point two into N solute और एक में इसका गुणा हो जाएगा तो हो जाएगा पॉइंट टू। अब यहाँ पर इस समीकरण में उपस्थित एन सैल्यूट वाले पदों को एक साइड में रख लेते हैं, तो यहाँ पर एन सैल्यूट वाले पद को इधर से ट्रांसफ़र करते इधर तो ये माइनस में हो जाएगा। अब इसको यदि हम लोग घटा दें यहाँ पे तो हमको मिल जाएगा point eight into N solute equal to point two. तो एन सैल्यूट बराबर हम लिख सकते हैं point two upon point eight और इसको सॉल्व करेंगे तो एन सैल्यूट यानी कि विलेय के मोलों की संख्या हमको मिल जाएगी zero point two five mole. तो इस प्रकार हमने विलेय के मोलों की संख्या प्राप्त कर ली। यदि क्वेश्चन में विलेय के मोलों की संख्या पूछी गई रहे तो यही आंसर हो जाएगा, लेकिन हमारे क्वेश्चन में पूछा गया था कि विलेय की कितनी मात्रा को आपने यूज किया है ग्राम में बताइए। तो यदि ग्राम में निकालना हो तो फिर से इस मोलों की संख्या को ग्राम में कन्वर्ट करना होगा, जिसके लिए हम फार्मूला यूज करेंगे कि विलेय के मोलों की संख्या बराबर विलेय का द्रव्यमान ग्राम में अपान विलेय का मोलर द्रव्यमान। यहाँ पे विलेय के मोलों की संख्या हमको प्राप्त हो चुकी है, इसके मान को रख देंगे। विलेय का द्रव्यमान ही हमको ग्राम में निकालना है, मोलर द्रव्यमान क्वेश्चन में दिया गया था चालीस। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो हमको मिल जाएगा डब्ल्यू सैल्यूट यानी कि विलेय का द्रव्यमान ग्राम में, इसका चालीस को क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिए इधर आ गया और इसको सॉल्व कर देंगे तो हमको मिल जाएगा विलेय का द्रव्यमान ग्राम में इक्वल टू दस ग्राम और यही आंसर हो जाएगा। उम्मीद है कि ये क्वेश्चन आपको पूरी तरह से समझ में आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। वीडियो से संबंधित अपने विचार को कमेंट बॉक्स में लिखें। आज की वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक नए क्वेश्चन।